नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इंडिया के best YouTube channel online exams taiyari पर। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट जरूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSB Driver से संबंधित जीके के क्वेश्चन इस वीडियो में लेके आया हूँ। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आता हूं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। निम्न में से औरंगजेब के बारे में कौन सा कथन ठीक है? तो दोस्तों इन चारों कथनों में से कौन सा कथन ठीक हो जाएगा? क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है। दोस्तों हिंदुओं के नए मंदिर बनाने की अनुमति नहीं थी। तो दोस्तों ये अनुमति तो थी। सोलह सौ उन्यासी में हिंदुओं पर पुनः जजिया कर लगाया गया, दोस्तों लगाया गया था। काशी विश्वनाथ वाराणसी के आधे मंदिरों पर मस्जिद बनवाया, यह भी राइट है। लेकिन दोस्तों उसने हिंदुओं को सरकारी नौकरी नहीं दी, ये इसका कथन गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शाहजी भोसले व जीजाबाई के पुत्र शिवाजी का जन्म 1627 ईस्वी को किस स्थान पर हुआ? तो दोस्तों किस स्थान पर हुआ? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन है, यानी कि शिवाजी का जन्म 1627 को शिवनेर के किले में हुआ। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो दोस्तों इन चारों कथनों में से गलत कथन का चयन करना है। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन है, यानी कि दोस्तों शिवाजी ने 1674 में अपनी राजधानी राजगढ़ को बनाया। दोस्तों 1680 में शिवाजी की मृत्यु के बाद उनका पुत्र संभाजी का राजा बना और दोस्तों शिवाजी का प्रधानमंत्री पेशवा कहलाता था। और दोस्तों शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि कब धारण की थी? दोस्तों ये 1664 में धारण नहीं की थी। दोस्तों शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि जो कि 4 अक्टूबर 1674 ईस्वी में ग्रहण की थी। अगला क्वेश्चन है, महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट ने ईस्ट इंडिया कंपनी पर हस्ताक्षर किस दिन किए थे? दोस्तों किस दिन किए थे? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट ने ईस्ट इंडिया कंपनी पर हस्ताक्षर किए थे। अगला क्वेश्चन है, प्लासी की लड़ाई 23 जून सत्रह को अंग्रेजों ने किसके विरुद्ध लड़ी थी? तो दोस्तों जो प्लासी की लड़ाई है ये 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुई थी। दोस्तों अंग्रेजों और किन किन के बीच में ये युद्ध लड़ा गया? तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि प्लासी की लड़ाई जो कि अंग्रेजों और नवाब सिराजुद्दौला के मध्य 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को लड़ी गई। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया, यह लड़ी गई थी दोस्तों, कब लड़ी गई थी? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन है, यानी कि पानीपत का तीसरा युद्ध जो कि सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था और दोस्तों यह अहमद शाह अब्दाली वर्सेज मराठों के बीच में हुआ था। और दोस्तों बात करें पानीपत के पहले युद्ध की, दोस्तों पानीपत का पहला युद्ध 21 अप्रैल 1526 को बाबर वर्सेज इब्राहिम लोदी के मध्य होता है। और दोस्तों बात करते हैं पानीपत का दूसरा युद्ध, दोस्तों पानीपत का दूसरा युद्ध जो कि पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को होता है और दोस्तों यह अकबर वर्सेज हेमू के मध्य लड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो दोस्तों इन चार कथनों में से तीन कथन तो सत्य हैं और एक कथन गलत है। तो दोस्तों गलत कथन का चयन करना है। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो दोस्तों सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। और दोस्तों सत्रह सौ बयासी में हैदर अली की मृत्यु के बाद उसके बेटे टीपू सुल्तान ने मैसूर युद्ध जारी रखा, यह कथन भी राइट है। और दोस्तों महाराणा रणजीत सिंह की राजधानी लाहौर थी, उनका जन्म सत्रह सौ अस्सी में हुआ, यह कथन भी राइट है। तो दोस्तों अगला कथन है, भेड़ की तरह सौ वर्ष जीने की बजाय शेर की तरह एक दिन जीना अच्छा है, यह हैदर अली ने कहा। दोस्तों ये कथन गलत है। दोस्तों हमें कथन गलत कथन का चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों भेड़ की तरह सौ वर्ष जीने की बजाय शेर की तरह एक दिन जीना अच्छा है, ये किसने कहा था? दोस्तों यह कहा था टीपू सुल्तान ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? दोस्तों इन तीन कथन, तो दोस्तों इन चारों कथनों में से तीन कथन तो राइट है और एक कथन गलत है। दोस्तों गलत कथन का चयन करना है। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो दोस्तों क्लाइव ने भारत में ब्रिटिश शासन की नींव रखी, ये कथन सही है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में लगाई, ये भी सही है। बंगाल का स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया, यह कथन भी सही है। और चौथा कथन है राज्य हरण कानून जो कि वॉरेन हेस्टिंग्स ने बनाया, ये कथन गलत है। दोस्तों गलत कथन का चयन करना था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन है। तो दोस्तों राज्य हरण कानून जो कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बनाया था।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी व उनके क्षेत्र में गलत युग्म को छाटिए। दोस्तों इन कथनों में से गलत युग्म को छाटना है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बहादुर शाह जफर, इनका संबंध दिल्ली से है। तात्या टोपे का संबंध कानपुर से है। खान बहादुर खां का संबंध बरेली से है। कुंवर सिंह का संबंध जगदीशपुर से है। रानी लक्ष्मीबाई का संबंध झांसी ग्वालियर से है और बेगम हजरत महल का संबंध लखनऊ से है। जफर बख्त खां का संबंध दिल्ली से है। लेकिन दोस्तों ये डी ऑप्शन है कि कुंवर सिंह, इनका संबंध इलाहाबाद से नहीं है। तो दोस्तों अपन को गलत कथन का चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? दोस्तों इन चारों कथनों में से एक कथन गलत है और तीन कथन राइट है। दोस्तों हमें गलत कथन का चयन करना है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? दोस्तों राजा राम मोहन राय के सहयोग से लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को सती प्रथा का अंत करवाया जाता है। दोस्तों यह कथन सही है। लॉर्ड डलहौजी ने राज्य हरण कानून लागू किया। दोस्तों यह कथन भी सही है। ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने अगस्त 1828 ईस्वी में की। यह क्वेश्चन भी सही है, यह कथन भी सही है। और दोस्तों आर्य समाज की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की, यह कथन गलत है। तो दोस्तों हमें गलत कथन का चयन करना था, तो इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है। तो दोस्तों तो दोस्तों आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? यानी कि दोस्तों संस्थापक के रूप दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन गलत है, इसका चयन करना है। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो दोस्तों आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की, ये राइट है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की, ये भी राइट है। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना मैडम ब्लावत्स्की तथा कर्नल ओल्डकॉट ने की थी, ये भी सही है। और दोस्तों ब्रह्मा समाज की स्थापना विवेकानंद ने की, ये गलत है। दोस्तों गलत कथन का चयन करना था, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। अगला क्वेश्चन है, अंतिम मुगल बादशाह था। तो दोस्तों कौन था अंतिम मुगल बादशाह? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन है, यानी कि अंतिम मुगल बादशाह के रूप में बहादुर शाह जफर था। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास से शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिल सके और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने का प्रयास कर सकूं। दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आता हूँ। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? अठारह के बाद गवर्नर जनरल का पद वायसराय में बदल दिया गया था। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन है, यानी कि भारत का प्रथम वाइसराय जो कि लॉर्ड कैनिंग था। और दोस्तों अठारह सौ अट्ठावन के बाद में जो गवर्नर जनरल का पद हुआ करता था उसे वाइसराय में बदल दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो दोस्तों गलत कथन का चयन करना है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो दोस्तों सिख धर्म के प्रवर्तक एवं प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी थे, ये कथन राइट है। दूसरा ऑप्शन है सिख धर्म के अंतिम व दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह थे, यह भी राइट है। तीसरा ऑप्शन है सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर का सिर औरंगजेब ने सोलह सौ पिचहत्तर में कटवा दिया, जहां आज दिल्ली का शीशगंज गुरुद्वारा बना है। यह कथन भी राइट है, लेकिन दोस्तों हमें गलत कथन का चयन करना था तो डी ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, श्री अल्लान ऑक्टेवियन ह्यूम ने अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में की। इसका पहला अधिवेशन वोमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में कहाँ हुआ था? दोस्तों कहाँ पर किया गया था? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पहला ऑप्शन है, यानी कि अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में की गई थी। इसका पहला अधिवेशन जो कि वोमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में मुंबई में स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, लाल बाल और पाल किसके नाम के साथ जुड़ा था? दोस्तों किसके नाम के साथ जुड़े होते हैं? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है, यानी कि लाल का मतलब है लाला लाजपत राय, बाल का मतलब है बाल गंगाधर तिलक और पाल का मतलब है विपिन चंद्र पाल। तो इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड का दोषी था। तो दोस्तों इसका दोषी कौन था? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर में जो कि पंजाब में स्थित है जलियांवाला बाग हत्याकांड में जनरल ओ डायर ने गोलियां चलवाई थी, यानी कि गोली चलाने का आदेश दिया था जनरल ओ डायर ने। तो दोस्तों तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को वैसाखी का दिन था और दोस्तों इसमें सैकड़ों और हजारों लोग मारे गए थे। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो दोस्तों किस वर्ष शुरू किया गया था? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन है, यानी कि महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन जो कि 1920 वर्ष में शुरू किया गया था। तो दोस्तों अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को कहाँ पर की गई थी? तो दोस्तों कहाँ पर की गई थी? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन है, यानी कि मुस्लिम लीग की स्थापना जो कि 30 दिसंबर 1906 को की गई थी, यह ढाका में की गई थी। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह, राजगुरु एवं सुखदेव को निम्न में से किस केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? दोस्तों किस केस के अंतर्गत सुनाई गई थी? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को लाहौर षड्यंत्र केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी। और दोस्तों इन्हें 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी की सजा सुनाई गई थी। तो दोस्तों ये थे आज के most important SSB driver GK से संबंधित क्वेश्चन है। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आता हूं। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।